बहुत ही आनंद और गवरव का विशय है और सनातन हिंदु धर्माव लंबियों के लिए बड़े संतोश का भी आउसर है क्योंकि पांच सो वरश के संगर्ष और प्रतिक्षा के पश्चात सनातन हिंदु धर्माव लंबियों को ज्याई मिला है और अयोध्या में दिव्य भव्य राम मंदिर में राम लला की प्रतिष्ठा हुई है पूरा वातावरण रामम की हैं हम ये प्रातना करते हैं भगवान श्री राम को कि जिस तरह से आप मंदिर में विराजमान हुए हमारे मन मंदिर में भी आप प्रतिष्ठित हों और इस तरह से जीवन हमारा विशेश रुप से राम माई बने बहुत ही गवरवपुर नक्षन हैं अगला सवाल है कोट ज्यानवापी मंदिर को लेकर फैसला आ गया है लेकि मुस्लिम पक्ष ने इसका विरूद किया है न्याएक प्रक्रिया चलती रहेगी एक पक्ष के फैवर में कुछ आता है फैसला तो दूसरा पक्ष उसका विरूद स्वाबावी गुरूप से करता है लेकिन एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि न्याए प्रक्रिया का आदर तो करना ही पड़ेगा इस देश में रहते हैं इस देश का सम्विदान और न्याए प्रक्रिया का आदर करो न्यायले का आदर करो वो जो फैसला देता है वो फिर स्विकार करना पड़ेगा न्यायले कोई भी उकसाने वाली बात वो देश के विरुध में होगी सदभावना का वातावरन बना रहे और जो कानोनी प्रक्रिया है जो न्याईक प्रक्रिया है उसका आदर करते हुए यातरा करो उसमें आगे बढ़ो और फिर न्यायले के निरने को स्विकार करो इस तरह से बोलना जो नेशनल लेवल के जो नेता है उनको शोभा नहीं देता एक इत्हाद मिल्क कॉंसिल के अध्यक्षे तौकी रजा उनका भी एक लगाता बयान आ रहा है उनको कहना है कि मुसल्मान जो है देश द्रीम की वज़े से सबर कर ला है हमारे नोजमान अगरा कंट्रोल के बाहर हो गए तो देश में जंग का माहल हो यह निवेदन भी भरसना के योग्या है आप कहीं न कहीं शब्दों के जाल के साथ लोगों को उक्साने की चेश्टा कर रहे हो लेकिन देश का युवा वो समझदार है देश नेशन फस्ट सम्विदान और ज्यायलेन प्रक्रिया का आधर कर सवाव प्रसाद मोरें है लगातार वह इतने हैं उसे विष्वा में जो आ स्विकर नहीं करते हैं जैनीजम में कहा स्विकर हैं लेकिन वह धर्मत है तो धर्म के वो जो मुल्य है वो अपने जिवन में होना ही चाहिए धर्म को तो मानो यदि धर्म को नहीं माना तो धर्म नहीं ना पशुबिस समाना धर्म से रहित पशु के समानों जाएगा